बॉलुबिट सिनेमा में सल्मान खान को गोड़ फादर के नाम से जाना जाता है ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि उन्होंने बहुत लोगों की मदद की है सल्मान खान अपने शांदार फिल्मी सफर के दोरान एक से बढ़कर एक सूपर डूपर हिट फिल्मे दी है साथ ही उन्होंने एक करियर सवारने का वी जैसे चिम्मा लेकर रखा हो और ये प्रथा आज भी कायम है आज भी सल्मान खान बड़े-बड़े सुपर्स्टारों के बेटों को लोंच करते ही रहते हैं और उनके करियर को उढ़ान देने की कोशिश करते ही रहते हैं और इसकदर सलमान खान कई सारे अबनेताओं के गोट फादर के रूब में भी जाने जाते हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि सलमान खान जिनने पूरा बॉलिवर इंडेस्टी एक बड़े सुपरस्टार के तोर पर चाना जाता था उसकी मदद किस ने की थी तो ये कोई और नहीं बल की ये अन्ना है जी हाँ आपने सही सुना बॉलिवर के अन्ना यानि सुनी शेठी सलमान खान के ऐसे दोस्त हैं जो दोस्ती आज भी बरकरार है एक ऐसा भी समय था जब सलमान खान फिल्मों में स्ट्रगल कर रहे थे और उन्हें ओडिशन देने जाने के लिए दर बदर भटकना पड़ता था तब सुनी शेठी ने मदद की थी आज भले ही सलमान खान के पास बंगला है गाड़ी है और पैसा है लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब उनके पास ना धंके कपड़े थे ना ही उनके पास पैसे ताम मदद किये थे सुनी शेठी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे कि सलीम खान के वेटे होने के चलते ये तो सब को पताता कि सलमान खान बॉलिबन में ही अपना मुकाम तलाशेंगे लेकर उन्हें एक्टिंग का शोक है ये केवल सलीम खान को ही पता था सल्मान खान की पढ़ाई को लेकर लापरवाहिस सलीम खान वैसे ही खफा रहते थे इसलिए जब बार्मी पास करने के बाद सल्मान ने पिता के सामने एक्टिंग को चुनने की चछ जताई तो वह और भी नराज होगे सलीम खान लेकर बनने से पहले एक्टर बनने की आसफल कोशिश कर चुके थे इसलिए इस पेशे के खत्रे को बखुबी समस्ते थे उन्होंने सल्मान के एक्टिंग की खौईश कोई खास तवज्जु नहीं दी और उन्हें एक्टिंग के वज़ाए किसी निर्देशक का असिस्टंट बन जाने की सला दी लेकिस सल्मान खान नहीं माने और एक्टर बनने की लिए श्ट्अल शुरू कर दिया कुमार गोरो इन दोनों स्टार बन चुके थे और वो समय बॉयवर्ड के सबसे अमीर माने जाने वाले अभने ता राजेंदर कुमार के एक लोते बेटे थे और सुलिशेटी फिल्बों में नाम कमाने के साथ बिजनस में उतर चुके थे सल्मान ओडिशन के लिए स्टूडियो दर स्टूडियो का चक्कर लगाते रहते थे लेकर उनके पास अच्छे कपड़े नहीं होने की वज़े से हर जगे से निराश हाथ ही आती थी एक बार सल्मान खान कुछ पैसे लेकर बांदरा अस्तिते की स्टूर में कपड़े खरीदने पहुचे और वो स्टूर सुलिशेटी का था सल्मान खान को एक जीन्स पसंद आई लेकिन वो काफी महगी थी इतने पैसे सल्मान खान के पास नहीं थे निराश होकर जब सल्मान खान स्टूर से बाहर निकल लगे तो सुलिशेटी न उन्हें वलाया और वो जीन्स उन्हें तोफे में दे डाली दरसल सुनली शेटी सलमान को पहचानते नहीं थे लेकिन जिस जिम में सलमान खान जाते थे उसी जिम में सुनली शेटी भी जाय करते थे बस दोनों के बीच में उतने ही चाहन पहचान थी इसलिए जब उन्होंने सलमान को अपने स्टोर से निराश देखा तो उन्होंने सलमान को जीन्स गिफ्ट में दे दिया इसी जीन्स को पहन कर सलमान खान ने फिल्म बीबी हो तो ऐसी का ओडिशन दिया और सलमान खान सेलेक्ट हो गए यह फिल्म चल पड़ी थी फिल्मे रेखा जैसे अबनेत्री और फारुक शेख जैसे मशूर एक्टर थे और इस तरह उनकी किसमत बदल गई सलमान खान ने आज भी एजिन्स अपने वार्ट रोम में सभाल कर रखी है तो दोस्तों इस तरह साब तोर पर कहा जा सकता है कि जो सलमान खान आज लोकों की कोड़ फादर बने हैं उनकी मदद एक टाइम पे सुनली शेटी नहीं की थी अब आपको ये दिल्चस्प किसा कैसा लगा साथी शुनली शेटी किस धरिया दिली के बारे में आमने क्या कहना है कुमड कर अपना सुझाओ देना ना भूले